हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छे से होंगे। तो आज की इस video में हम अनबॉक्स करने वाले हैं SanDisk का Extreme Portable SSD, जो कि आप देख सकते हो वन टी बी का है ये। और जो इसकी स्पीड कंपनी क्लेम करती है वो thousand and fifty M B P S है। और ये जो, ये जो एस एस डी है ये काफ़ी स्लिक डिज़ाइन और छोटा सा है। तो देख सकते हो इसका बॉक्स। और अगर मैं इसकी एम आर पी चेक कराऊँ तो आपको इसकी एम आर पी वैसे तो ये मेंशन थर्टी टू थाउजेंड है, बट ये approximately eight to ten thousand के बीच में अमेज़ोन पे मिल जाता है। तो चलिए फटाफट से करते हैं इसकी इनबॉक्स अनबॉक्सिंग। तो हम बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं SanDisk ने इसमें क्या-क्या दिया है इसके साथ। तो आप देख सकते हो एक प्यारा सा एस एस डी, छोटा सा, काफ़ी लाइट वेट है। और इसके अंदर कुछ यूज़र मैनुअल हैं और एक सी टाइप केबल है और एक C type to U S B connector है, जो कि अगर आप चाहो तो अगर U S B two point zero use कर सकते हो इसके अंदर। इस तरीके से कनेक्ट करके आप ये यू एस बी भी as a U S B भी से आप यूज कर सकते हो। आप इसको देख सकते हो गाइस, काफ़ी स्लीक है और काफ़ी छोटा सा है, आ, बिल्कुल लाइट वेट है, पता भी नहीं लग रहा है बिल्कुल इसका मतलब कि क्या वेट होगा। बहुत आ, सिंपल और छोटा सा डिवाइस है। तो अब हम इसकी स्पीड टेस्ट चेक करेंगे। वैसे तो कंपनी क्लेम करती है कि इसकी जो स्पीड है वो thousand fifty M B P S per second है, बट इसको हम प्रैक्टिकली चेक करके देखेंगे कि कितनी स्पीड आती है, क्या ये हमारे जो इंटरनल एस एस डी है उससे भी फास्ट है या नहीं। तो चलिए टेस्ट करके देखते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको टेस्ट करते हैं। अपना जो ये केबल है सी टाइप का, हम इसमें कनेक्ट करते हैं और इसको अपने पीसी से कनेक्ट करते हैं। इस साइड में है पोर्ट मेरा, C type to C type मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। और फास्ट स्पीड के लिए जो ये थंडरबोल्ट सी टाइप पोर्ट होता है उसको ही अपने को यूज़ करना है, तो कि मैक्सिमम स्पीड हम टेस्ट कर सकें, जो कि कंपनी द्वारा भी रिकमेंडेड है। चलिए फटाफट से हम इसको कनेक्ट होने का वेट कर रहे हैं, ये जल्दी से डिटेक्ट हो जाए हमारे पीसी में। और ये डिटेक्ट हो चुका है, तो इसे हम करते हैं ओपन। और यहाँ पे दो सॉफ्टवेयर दे रखे हैं, एक विंडोज़ के लिए और एक मैक ओएस के लिए, SanDisk की सिक्योरिटी से रिलेटेड, मतलब डिवाइस एनक्रिप्ट करने के लिए यूज़ होता है। एसएसडी को एनक्रिप्ट करना हो तो इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके आप कर सकते हो। तो चलिए हम अपनी स्पीड चेक करना है अपने को, तो, तो हम यहाँ से कुछ फाइल्स को कॉपी करते हैं एक साथ। पहले सिंगल फाइल क्लिक करके देखते हैं। ये मैंने 800 अप्रोक्सीमेटली की फ़ाइल कॉपी करी और ये विद इन सेकेंड कॉपी हो गया, तो हमें पता भी नहीं लगा। और लगभग एक सेकंड के अंदर अंदर इसने आठ सौ एम बी की, एट हंड्रेड एम बी की फ़ाइल कॉपी कर दी। अब हम एक साथ कई सारी फ़ाइल कॉपी करके देखते हैं कि ये कितना टाइम लेता है, उससे थोड़ा हमें आइडिया लगेगा। ठीक है, तो मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी, और इसको कॉपी करने के बाद हम अपने एसएसडी वाले ड्राइव में चलते हैं और यहाँ पे मैं करता हूँ पेस्ट। आप देख सकते हो ये लगभग one two three four five, तो ये लगभग फाइव सेकेंड में थ्री पॉइंट समथिंग जी बी थी वो फाइल को कॉपी कर दिया। तो काफ़ी स्पीड तेज़ है, जो क्लेम कर रही है company thousand fifty M B P S, approximately speed उतनी ही है। तो दोस्तों अगर बात करें इस डिवाइस के रिव्यू की कि अगर ये डिवाइस आपको ख़रीदना चाहिए कि नहीं चाहिए, तो वैसे तो इस डिवाइस में कोई दिक्कत लगी नहीं मुझे, काफ़ी छोटा सा है, आप पॉकेट में लेके इसको कैरी कर सकते हैं या फिर बैकपैक में अपने ट्रैवलिंग के दौरान ये आपको बहुत हेल्पफुल होगा, डेटा स्टोरेज में प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट बस इसमें मैंने जो प्रॉब्लम नोटिस करी है इस एसएसडी के साथ, वो है हीटिंग इशू। मतलब आ, मैंने इसको अपने मैक पे यूज़ किया था बैकअप करने के लिए, तो आ, जब भी इसको मतलब काफ़ी टाइम तक जब हम इसे कनेक्ट करके रखते हैं और इस पे वर्क चलता है, इसके अंदर कुछ कॉपी पेस्ट होता रहता है, मान लो मैक का बैकअप हो रहा है, तो ये एक्सट्रीम लेवल पे हीट होता है, जो कि मैं इससे थोड़ा सा डिसअपॉइंट हुआ हूँ। Sandisk को इसके ऊपर कुछ वर्क करना चाहिए क्योंकि कॉस्टली प्रोडक्ट है। ओवरऑल परफॉर्मेंस गुड है, बस अगर हीटिंग इशू को हम साइड में रखें तो। So thanks for watching this video, मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में।